Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Martin Luther and Reform के बारे में। Martin Luther and Reform, समझो जरा अच्छे से क्या चीज है। अभी तक हमने जो Chapter पढ़ा पूरा, लगभग लगभग Chapter जो हमारा कंप्लीट हो गया, मतलब सारे टॉपिक्स तो पढ़ लिए, लास्ट टॉपिक है हमारा। तो हमने क्या देखा Chapter में, अगर स्टार्टिंग से बात करें तो जो मेन स्ट्रीम रिलीजन रहे, मेन स्ट्रीम रिलीजन जैसे हिंदुइज्म रहा, हिंदुइज्म, इस्लाम रहा, तो हमने इन धर्मों में से अलग-अलग पंथ निकलते हुए देखे, अलग-अलग सेक्ट निकलते हुए देखे, ठीक है। We have seen multiple sects coming out of those religions, ठीक है, जो मेन स्ट्रीम रिलीजन है। तो जैसे इस्लाम में से सूफी सेंट्स ने एक अलग अपना रास्ता दे दिया, ठीक, उन्होंने they they gave a different path for the devotion, ठीक है, they have their own path जिससे आप डिवाइन तक पहुंच सको। फिर अगर आप देखोगे किसका, हिंदुइज्म, तो हिंदुइज्म में भी वेरियस सेंट्स, वेरियस भक्ति सेंट्स, योगी, इसके बारे में हमने पढ़ा। तो सभी ने क्या किया, अपना अपना अलग-अलग रास्ता दिया, अलग-अलग फिलोसफी दी। आया समझ में? अब जब आप बात करते हैं तो भक्ति और सूफी मूवमेंट की, तो समवे और दी अदर यहां पे रिफॉर्मेशन की बात होती दोनों मूवमेंट्स में। भक्ति सेंट्स भी, सूफी सेंट्स भी, they are talking about reformation, they are talking about reform. कैसे रिफॉर्मेशन, कैसे Reform? तो उन्होंने बोला कि नहीं नहीं, ये ब्राह्मणिकल डोमिनेशन जो है वो सही नहीं है। आप कैसे किसी को कह सकते हो कि सिर्फ आ, ए, किसी एक स्पेसिफिक कास्ट में जन्म लेने के कारण आप ये बोल दोगे कि नहीं यार ये तो लोअर कास्ट में जन्म लिया तो भगवान इसके आ, मतलब कह सकते हैं भगवान इस पर अपनी कृपा नहीं करेंगे। तो एक वो क्या है कि लोगों के मन में प्रोटेस्ट जो था, तो रिफॉर्मेशन का काम, रिफॉर्मेशन या फिर कह सकते हैं रिलीजन में इस तरह की चीज थी कि भैया जिसके पास पैसा होगा वो यज्ञ वगैरह करवाएगा तो भगवान का आशीर्वाद मिल जाएगा, गरीब का क्या होगा। तो वो सोसाइटी में जो लूपहोल्स थे उनमें Reform लाने के लिए कहीं ना कहीं भक्ति मूवमेंट, सूफी मूवमेंट आपको ऐसे रिलेट कर सकते हो कि हाँ भक्ति मूवमेंट, सूफी मूवमेंट जो है तो वो अपने पर्सनल डिवोशन तक सीमित थे, वहां तक तो सही था, उसी के साथ साथ उन्होंने सोसाइटी में Reform भी लाया, ठीक है, ये चीज है। तो भक्ति और सूफी मूवमेंट को आप ऐसे रिलेट कर लो। अब ये जो रिफॉर्मेशन है ना, तो ये रिफॉर्मेशन क्या है, a similar reformation in Christianity also took place, ठीक है। तो क्रिश्चियनिटी में अब जैसे हम मिडिवल पीरियड पढ़ रहे हो तो मिडिवल पीरियड जहां खत्म होगा वहां तक ब्रिटिश आ जाएंगे हमारे देश में। अब ब्रिटिश आ गए हैं तो कहीं ना कहीं आपको इस चीज को समझना होगा कि जब ब्रिटिश हमारे देश में आ गए, ठीक, तो उनका रिलीजन भी तो अलग है, क्या फॉलो करते हैं, क्रिश्चियनिटी। तो अब हमें वो भी पढ़ना, वो भी समझना जरूरी कि क्या क्रिश्चियनिटी में भी ऐसा कोई भक्ति मूवमेंट टाइप से चीज चली थी, मतलब क्या रिफॉर्मेशन आया था। तो जी हाँ, अब हम उसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। इंटरेस्टिंग चीज है, देखो क्या है। तो one of the most important leaders of the changes that took place that took place within Christianity was Martin Luther, ठीक है, 1483 टू 1546 Martin Luther, ये रहे Martin Luther. इन्होंने क्रिश्चियनिटी में Reform लाने में मतलब इनका एक बहुत बड़ा नाम है। आज आप देखोगे, जैसे मैं आपको एक चीज बताता हूं, तो क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी जो है, ठीक है, जो क्रिश्चियंस है, जो क्रिश्चियनिटी को फॉलो करते हैं, तो दो मेजर सेक्ट है, और भी सेक्ट्स हैं, दो मेजर सेक्ट है। दो मेजर सेक्ट कौन कौन से हैं? तो जो दो मेजर सेक्ट हैं वो हैं एक मेजर सेक्ट में जैसे अगर आप देखोगे जानोगे तो प्रोटेस्टेंट होते हैं, ठीक है, जो Martin Luther के बाद में आए, और एक होते हैं कैथोलिक, ठीक है। अब ऐसा कंसीडर किया जाता है कि Catholics are the early Christians, ठीक है, सबसे पहले कैथोलिक्स ही रहे। लेकिन अब दिक्कत क्या हुई कि Martin Luther ने यह देखा कि जो क्रिश्चियनिटी फॉलो की जा रही है कैथोलिक चर्चेस के द्वारा, प्रोटेस्टेंट्स के चर्च अलग होते हैं, कैथोलिक्स के चर्च अलग होते हैं। अब ऐसा नहीं कि भगवान बदल गए, ईसा मसीह को ही पूज रहे हैं, बस उनके तरीके अलग अलग है भाई, रास्ते अलग अलग है। देखो सबको पहुंचना वहीं तक है, सबकी मंजिल एक है, बस जाने के रास्ते अलग अलग हो गए। तो Luther felt that several practices in Roman Catholic churches went against the teachings of Bible. अब बाइबल में, बाइबल क्या है एक तरह से आप देखोगे तो जैसे आप कुरान देखोगे तो कुरान क्या है, इस्लाम के लिए सोर्स हो गया, सोर्स ऑफ कंडक्ट हो गया कि हाँ ये धर्म की किताब हो गई। वैसे ये बाइबल की बात करते हैं तो क्रिश्चियंस के लिए वो जो बुक है तो वो होली बुक हो गई है, ठीक है, वो होली बुक हो गई। उसके बाद से क्या है, उसके बाद से अगर आप देखोगे तो आ, सारे मतलब स्टोरीज या फिर कह सकते हैं कि पूरा का पूरा रिलीजन उस बुक पे बेस्ड है, ठीक। तो अब यहां पे अगर आप बाइबल की बात करते हैं तो Martin Luther ने ऑब्जर्व किया कि बाइबल के हिसाब से जो रोमन कैथोलिक चर्च है वो कुछ चीजें ऐसी करते हैं जो बाइबल में नहीं दी है, बाइबल के अगेंस्ट जा रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, हिंदुइज्म में क्या है कि ग्रंथों में कुछ लिखा होगा, लेकिन ये ब्राह्मणिकल डोमिनेशन जब स्टैब्लिश हो गया ना तो धीरे धीरे बदलाव ऐसे आ गया कि लोग ऐसी चीजें करने लगे जो शायद ग्रंथ में कभी लिखे नहीं हो, क्योंकि ब्राह्मण्स को क्या है अपनी सुप्रीमेसी स्टैब्लिश करना। तो जैसे ब्राह्मण्स ने क्या बोल दिया कि दान में आप हमें स्वर्ण मुद्रिका दो। अब हो सकता है कि ग्रंथों में नहीं लिखा हो, लेकिन ब्राह्मण्स क्योंकि ग्रंथ वही पढ़ के सुनाते तो उन्होंने ऐसा बता दिया कि आपको क्या करना है, हमें स्वर्ण मुद्रिका देना है। ठीक उसी तरह से क्या है कि बाइबल में भी कुछ चीजें नहीं लिखी होगी, लेकिन जो रोमन कैथोलिक चर्च थे वो वो सारी चीजें करने लगे। जैसे एक प्रैक्टिस यहाँ पे आपको समझ में आएगी क्या, इंडल्जेंस की, आगे बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो Martin Luther ने जब ये देखा कि यार ये तो जो हमारी होली बुक है उसके अगेंस्ट जाके चर्च जो है ऐसे काम कर रहे हैं, तो उन्हें बहुत बुरा लगा। तो Luther felt that several practices in Roman Catholic Church went against the teachings of Bible. He encouraged the use of language of ordinary people rather than Latin. अब लैटिन लैंग्वेज थी, लैटिन लैंग्वेज क्या है कि ऑर्डिनरी पीपल को समझ में नहीं आती थी, और इसी कारण से ऑर्डिनरी पीपल क्या करता था, जो चर्च ने बोल दिया भैया वो मान लेते हैं। और पहले क्या होता था तो थियोक्रेटिक स्टेट्स होते थे। थियोक्रेटिक स्टेट क्या होता है मैं आपको समझाता हूं। मतलब ऐसे राज्य होते थे जहां पे चर्च सारी चीजें संभालता था। मतलब चर्च बोलता था कि इसको सजा देना नहीं देना है, ठीक है, चर्च बताता था कि ये रूल होंगे ये रूल नहीं होंगे, ठीक। जो काम एडमिनिस्ट्रेशन का आज गवर्नमेंट कर रही है वो चर्च करते थे। तो इस सेंस में क्या है कि चर्च के पास बहुत पावर होती थी, चर्च के पास बहुत पावर होती थी, वो पावर का अपना गलत तरीके से इस्तेमाल करते थे। तो ये सारी चीजें Martin Luther को पसंद नहीं आई। उन्होंने क्या किया, उन्होंने लिखना स्टार्ट किया। किसके अगेंस्ट में? चर्च के अगेंस्ट में, रोमन कैथोलिक चर्च के अगेंस्ट में लिखना स्टार्ट किया। नो डाउट वो बाइबल में विश्वास रखते थे, वो जीसस में विश्वास रखते थे, ठीक है, वो पूरी श्रद्धा रखते थे, वो सुप्रीम गॉड को मानते थे, सारी चीजें थी। लेकिन क्या है, ये जो ठेका लेके बैठे थे ना धर्म का, वो उन्हें नहीं मानते थे। तो उन्होंने क्या किया, एक तरह से रिफॉर्मेशन लाने की बात की, प्रोटेस्ट करा उन्होंने कि ये चीज नहीं होगी। भक्ति मूवमेंट में क्या था, सूफी मूवमेंट में क्या था, आप देखोगे तो वो भी सुप्रीम गॉड को मान रहे, भगवान को नहीं नकार रहे, भक्ति कर रहे हैं, डिवोशन है, लेकिन वो तरीका अलग बता रहे। तो यहाँ पे Martin Luther ने भी अलग तरीका बताया, कैसे वो मैं एक्सप्लेन करता हूं आपको। तो उन्होंने क्या, ऑर्डिनरी लैंग्वेज जो है लोगों की, जैसे वो जर्मनी में इनका जन्म हुआ था, ठीक है, जर्मन लैंग्वेज आती थी, तो उन्होंने बोला कि लैटिन लैंग्वेज हर इंसान नहीं समझ पाता है, उन्होंने ट्रांसलेट कर दिया, ही translated Bible into German, German language में ट्रांसलेट कर दिया। न्यू मतलब ओल्ड टेस्टामेंट जो थे तो उन्होंने न्यू टेस्टामेंट लिख दिए, ठीक है, मतलब उन्होंने अपना इंटरप्रिटेशन दिया, बोला कि बाइबल में ये है तो ये इस तरह से होना चाहिए, लेकिन जो चर्चेज हैं, कौन से रोमन कैथोलिक चर्चेज जो है वो गलत इंटरप्रिटेशन दे रहे हैं, ठीक है, गलत इंटरप्रिटेशन दे रहे हैं जो बाइबल की टीचिंग्स के अगेंस्ट में है। तो उन्होंने प्रोटेस्ट किया, मतलब प्रोटेस्टेंट सेक्ट जो है तो वो वहां से कि जो क्या है, जो कैथोलिक सेक्ट था उससे एक अलग सेक्ट निकल के आया जो प्रोटेस्ट में निकल के आया। एक मैं जैसे आपको बेसिक डिफरेंस बता दूं कैसे अलग हो गए, तो वाइन और ब्रेड जो होता है, ठीक है, वाइन और ब्रेड जो सर्व किया जाता है, तो कैथोलिक्स जो है वो वो क्या कंसीडर करते हैं वाइन और ब्रेड को, वो ऐसा कंसीडर करते हैं कि वाइन जो है वो ब्लड हो गया जीसस का और ब्रेड जो है उनकी बॉडी हो गई है। लेकिन प्रोटेस्टेंट्स नहीं मानते ऐसे कि क्या बोलते हैं बॉडी और ब्लड वगैरह कुछ नहीं, वो प्रसाद टाइप से, हाँ कि ये ब्रेड है ये वाइन है ये हम कंज्यूम करेंगे बस, दैट्स इट, इस तरह से, ठीक है। तो ही translated the Bible into German. उसके बाद में जैसे बताया कि Luther was strongly oppose to the practice of indulgence, ठीक है, इंडल्जेंस की प्रैक्टिस क्या होती है इस चीज को समझो। तो ये रिफॉर्मेशन जैसे लूथर ने जो लाए, तो इंडल्जेंस की प्रैक्टिस ये थी पहले आ, कि मान लो मैंने कोई अपराध किया, कोई पाप किया, सिन किया कोई, अब मुझे पनिशमेंट देगा। कौन पनिशमेंट देगा? चर्च पनिशमेंट देगा। मैंने बताया ना कि सारी चीजें चर्च मैनेज करते थे उस समय पे। तो अब चर्च मुझे पनिशमेंट देगा, लेकिन अब मैंने क्या कर दिया, अगर चर्च को कुछ पैसे दे दिए तो पनिशमेंट मेरी कम हो जाएगी। अब बताओ जरा, ये ऐसा कैसे होता है कि भगवान को आप रिश्वत दे रहे हो, जिसने दुनिया को सब कुछ दिया आप उसको रिश्वत दे रहे हो, बताओ, ठीक है। तो उस तरह से क्या है कि Luther was strongly oppose to the practice of indulgence और making donations to the churches, ठीक है, so as to gain forgiveness from sins. तो ये कस्टम जो चला रही थी, प्रैक्टिस जो चला रही थी, उन्होंने बोला ये तो धर्म के बिल्कुल क्या है अगेंस्ट में, ये तो एक चर्च ने स्टैब्लिश किया ताकि चर्च क्या है इंडल्जेंस नाम की एक प्रथा चला के पैसा कमा लें और जिन लोगों के पास पैसा है वो तो बच जाएंगे, गरीब का क्या होगा। तो ये सारी चीजों ने पसंद नहीं, उन्होंने आवाज उठाई, प्रोटेस्टेंट सेक्ट जो है तो उन्हें फॉलो करने लगा। फिर क्या उन्होंने जब ये लिखे ना न्यू टेस्टामेंट्स वगैरह, तो उन्होंने चर्च के गेट पे ही जाके चिपकाया कि लोग पढ़े और इंस्पायर हो। तो यहां पे चिपकाया तो चिपकाने के लिए पहले लिखना पड़ेगा ना, तो प्रिंटिंग प्रेस भी उस समय तक डेवलप हो गई थी। जैसे आज आप देखते हो ना बुक्स वगैरह बहुत आसानी से प्रिंट हो जाती है, लेकिन अब थर्टीन सेंचुरी की बात कर रहे हैं हम, तो उस समय पे तो बुक्स नहीं होगी ना, लेकिन उस समय पे जैसे जैसे प्रिंटिंग प्रेस डेवलप हो रही थी, मतलब छपाई के लिए मशीन, या आप टेंथ class में पढ़ोगे एक पूरा चैप्टर है आपका प्रिंट कल्चर का, तो जब ये प्रिंटिंग प्रेस वगैरह डेवलप हो रही थी तो इसका एडवांटेज क्या मिला, तो role of printing press in popularising his ideas.
तो उसमें आपको देखने को मिलेगा कि प्रिंटिंग प्रेस के आने के बाद में बहुत ज्यादा क्या हो गया, उनके आइडियाज पॉपुलराइज हो गए, लोगों तक पहुंच गए, ठीक है। तो ये उनको मदद मिली यहाँ पे। और Protestant Christian sects and teachings of Luther, तो लूथर, Martin Luther की टीचिंग्स को फॉलो करते हुए प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियन सेक्ट जो है वो इमर्ज होता है यहाँ पे। अब जैसे title page of the German Bible translated by Martin Luther, तो उन्होंने जर्मन लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर दिया ताकि एक आम आदमी भी पढ़ पाए, ठीक है। इसी के साथ हमारा चैप्टर जो है एक छोटा क्रिस्प टॉपिक था, लेकिन वो लास्ट में था। लास्ट में होने के साथ साथ क्योंकि अब हम रिफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, भक्ति मूवमेंट, सूफी मूवमेंट, हिंदुइज्म, इस्लाम देख लिया, क्रिश्चियनिटी को भी देख लेते हैं, तो उस सेंस में मैंने आपको टॉपिक कवर करवा दिया, ठीक है। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Chapter हुआ हमारा कंप्लीट यहाँ पे। Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सारा सब कुछ यूं ही सिस्टमेटिक ऑर्डर में Available है, वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में Available है। मजेदार बात, ये सारे video lectures free of cost available है। आपको क्या करना है, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, अपने जूनियर्स और सीनियर्स को भी Magnet Brains के बारे में बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में NCERT सोल्यूशन के साथ। चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक। किसी प्रकार के डाउट है feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.